दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ eveready कंपनी का एक एलईडी रिचार्जेबल torch light. ये जो torch लाइट है ये eveready का UNICORN Torch Light है और इसका जो मॉडल नंबर है DL90 इसका मॉडल नंबर है। तो ये torch लाइट कुछ इस तरह का डिज़ाइन में आपको देखने को मिलता है और इसका जो परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा है। आप अगर ये torch लाइट को अपने पास रखेंगे तो आपको बहुत ही यूज़फुल होगा और इसका जो परफॉर्मेंस है वो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो आज इस वीडियो में मैं पूरा ये जो eveready का unicorn DL90 torch light है इसका रिव्यू मैं आपको बताने वाला हूं। और आप अगर इस तरह का एक torch लाइट लेना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। तो मेरा नाम है इमरान, आप देख रहे हैं inyle tech. तो आइए आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो eveready का unicorn DL90 torch light है ये कुछ इस तरह का बॉक्स पैकेट में आपको देखने को मिलता है और बॉक्स के साइड में इसका स्पेसिफिकेशंस के बारे में बताया गया है और torch का जो एमआरपी है, एमआरपी के बारे में बताया गया है। तो आपको इसमें 3 वोल्ट का 350 मिली एम्पियर का 120 लुमेन का जो torch लाइट है वो torch लाइट देखने को मिलता है और इसमें 2 वाट का 10 एलईडी 3 वोल्ट में 60 मिली एम्पियर का 25 लुमेन में आपको जो इसमें साइड लाइट देखने को मिलता है वो आपको देखने को मिलता है। और इसमें आपको जो लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलता है वो 500 रिचार्ज साइकिल में आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें fast charging three and half hour में ये लाइट आपका फुल चार्ज हो जाएगा। और कोई भी 5 वोल्ट का एडाप्टर लेके आपको इसके अंदर जो माइक्रो यूएसबी केबल दिया गया है उसका यूज़ करके आप इस torch लाइट को चार्ज कर सकते हैं। और इसमें आपको ओवर चार्ज डीप डिस्चार्ज का आपको प्रोटेक्शन देखने को मिलता है। आप अगर ओवरनाइट इसको चार्ज पे लगा के छोड़ देंगे तो आपका लाइट का बैटरी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, आप सेफली इसको चार्ज कर सकते हैं। और इसमें आपको durable scratch resistant ABS body देखने को मिलता है, प्लास्टिक बॉडी देखने को मिलता है। और इसका जो एमआरपी है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ है और आपको मार्केट में ये one ninety, one ninety five, one eighty five rupees में भी मिल सकता है। और डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी परचेज कर सकते हैं। तो बॉक्स को कुछ इस तरह से आप अगर ओपन करेंगे तो आपको eveready का UNICORN Torch Light देखने को मिलेगा और उसके साथ साथ आपको एक माइक्रो यूएसबी केबल देखने को मिलता है। तो इसके अंदर आपको केबल देखने को मिलता है, माइक्रो यूएसबी केबल। इसमें टाइप सी आपको नहीं दिया गया है, तो micro USB to USB cable आपको देखने को मिलता है इस torch लाइट को चार्ज करने के लिए। तो आप अगर इस torch लाइट का डिज़ाइन के बारे में देखेंगे तो आप देख सकते हैं कि सामने की तरफ आपको राउंड करके देखने को मिलता है और पीछे की तरफ थोड़ा सा थिन होता हुआ लास्ट में जा रहा है। और ऊपर में आपको यहाँ पे एक ग्रिप देखने को मिलता है, एक टेक्सचर डिजाइन देखने को मिलता है जो कि आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और यहाँ पे eveready का ब्रांडिंग देखने को मिलता है। और यहाँ पे जो मल्टीपर्पज़ पावर बटन है ये आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे आपको चार्जिंग करने के लिए यूएसबी सॉकेट देखने को मिलता है जो कि माइक्रो यूएसबी है। माइक्रो यूएसबी केबल लगा के कोई भी मोबाइल का चार्जर का इस्तेमाल करके आप इसको चार्ज कर सकते हैं।
और इसका जो बिल्ड क्वालिटी है, प्लास्टिक का क्वालिटी है, बहुत ही अच्छा है। तो इसमें एबीएस प्लास्टिक का यूज़ किया गया है। प्लास्टिक थोड़ा सा हॉलो हॉलो लग रहा है, बट इसका जो बिल्ड क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छा है और थोड़ा सा हल्का टाइप का ये लाइट है, उतना हैवी वेट इसका नहीं है क्योंकि इसके अंदर आपको छोटा सा एक बैटरी देखने को मिलता है 500 मिली एम्पेयर का। तो overall design and build quality बहुत ही अच्छा है। eveready का torch लाइट है तो आपको इसके अंदर बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा देखने को मिलता है। और इस torch लाइट में आपको लिथियम आयन बैटरी देखने को मिलता है, पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ। तो lithium ion battery long lasting होता है और इसका परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा होता है। टोटल 500 रिचार्ज साइकिल में आपको इसके अंदर जो बैटरी दिया गया है उसका बैटरी लाइफ है। तो इसमें जो आपको बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा, torch लाइट के लिए आपको 4 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। और आप अगर ये साइड लाइट को जलाते हैं तो आपको 2 आवर्स का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। और आप जब इसको चार्ज करेंगे तो आपको इसके अंदर एक छोटा सा एलईडी ब्लिंक करता हुआ देखने को मिलेगा और ये जब फुल चार्ज हो जाता है तो वो एलईडी स्टील हो जाता है। और इस लाइट में आपको टोटल 4 मोड देखने को मिलता है। torch लाइट में 2 मोड और साइड लाइट में 2 मोड देखने को मिलता है। तो torch लाइट को आप अगर सिंपली जलाना चाहते हैं तो आप सिंगल प्रेस करेंगे तो torch लाइट जल जाएगा और इसको बंद करने के लिए सिंगल प्रेस करेंगे और डबल प्रेस करेंगे तो आपको ये लाइट ब्लिंकिंग मोड में देखने को मिलता है। तो ब्लिंकिंग मोड में आप अगर कुछ करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। और इसको बंद करने के लिए आपको सिंगल प्रेस करना है तो ये बंद हो जाएगा। और ये जो साइड लाइट है, साइड लाइट को जलाने के लिए आपको ये जो पावर स्विच है, पावर बटन को आपको प्रेस करके होल्ड करना है तो ये साइड लाइट जल जाएगा। साइड लाइट में 2 मोड है, तो साइड लाइट को आप डिम भी कर सकते हैं थोड़ा सा। तो आप इसको प्रेस करेंगे तो ये थोड़ा सा डिम हो जाएगा, लाइट थोड़ा कम हो जाएगा। तो इसको आपको अगर बंद करना है तो आप इसको सिंगल प्रेस करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। तो इसमें आपको 4 स्मार्ट मोड देखने को मिलता है जो कि एक ही बटन से कंट्रोल होता है। तो ये जो स्मार्ट फीचर है ये सिर्फ और सिर्फ आपको eveready का torch लाइट में ही देखने को मिलता है, कोई भी दूसरा ब्रांड में आपको देखने को नहीं मिलता है। और इस torch लाइट का आउटडोर परफॉर्मेंस आप अगर देखेंगे तो आप सरप्राइज हो जाएंगे क्योंकि ये 1 वाट का एलईडी torch light है तो इसमें आपको कंप्लीट डार्कनेस में इतना ब्राइटनेस देखने को मिलता है। लाइट का फोकस बीम भी बहुत ही अच्छा है और लॉन्ग डिस्टेंस में आप इस लाइट को यूज़ भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि बहुत दूर का जो व्यू है इस लाइट से कवर हो रहा है। और साइड लाइट में आपको इतना ब्राइटनेस देखने को मिलता है, आपको कंप्लीट डार्कनेस में आप अगर साइड लाइट को यूज़ करके कुछ करना चाहते हैं, कुछ देखना चाहते हैं, आप गार्डनिंग करते हैं तो उसमें आपको ये लाइट बहुत ही हेल्प करेगा। और साइड लाइट में 2 मोड है, आप अगर डिम करके कुछ करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। थोड़ा सा कम लाइट इसमें आपको देखने को मिलेगा साइड लाइट में। तो आप देख सकते हैं कि इतना अच्छा ब्राइटनेस आपको साइड लाइट में भी देखने को मिलता है। तो ओवरऑल ये जो लाइट का बिल्ड क्वालिटी है, परफॉर्मेंस है, बैटरी बैकअप है, बहुत ही अच्छा है। तो आप अगर ऐसा एक torch लाइट अपने घर में रखना चाहते हैं तो आप इस लाइट को ज़रूर परचेज कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से भी इसको परचेज कर सकते हैं। तो आपको ये लाइट का वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। और मैंने DL-80, DL 85 दोनों लाइट का मैं सेपरेट वीडियो किया है और एक कंपैरिजन वीडियो भी किया है। तो आप अगर वो वीडियोस देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, तो आप वहां से जाके उसको देख सकते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए और आपके मन में अगर कोई सवाल सुझाव क्वेश्चन है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तो तब तक के लिए बाय बाय।